So hey guys, welcome back to the channel. मैं हूं चेतन साहू और आप देख रहे हैं Eve Trips. इस वक्त मैं गैंगटॉक जाने वाली बस में बैठा हुआ हूं, जो कि मुझे सिलीगुड़ी के SNT bus depot से मिली है। तो इस बस में जो गैंगटॉक तक की टिकट है वो 150 रुपये की है। और जब आप new jalpaiguri के स्टेशन से बाहर निकलेंगे तो वहाँ पे आपको कैब भी मिल जाएंगी। यदि आप कैब से गैंगटॉक जाना चाहें तो कैब मिल जाएगी। कैब में आपको 300 रुपये तक का रेंट लगेगा। और यदि आपको बस से जाना है तो बस के लिए आपको पहले वहाँ से SNT bus stand पे आना पड़ेगा, ठीक है। तो वहाँ से आपको जो रेलवे स्टेशन है, क्या नाम है, NJP का रेलवे स्टेशन है, वहाँ से आपको ऑटो मिल जाएंगे। 30 रुपये ऑटो वाले लेंगे, वो आपको SNT bus depot पे छोड़ देंगे और वहाँ से आपको गैंगटॉक के लिए बस मिल जाएगी। तो इस वक्त मैं गैंगटॉक की बस में हूँ, 150 रुपये की इसकी टिकट है। अभी हम लोग गैंगटॉक के रास्ते पर हैं और बस यहाँ पे रुकी हुई है, 10 मिनट के लिए चाय नाश्ता करने के लिए रुकी हुई है। अभी गैंगटॉक करीब 50 किलोमीटर बाकी है यहाँ से, तो लगेगा तकरीबन 1.5-2 घंटे अभी और लग जाएंगे। बाकी यहाँ ये आसपास का कुछ इस तरह का नज़ारा है, दिखाता हूँ आपको। ये जो रोड है यही गया है गैंगटॉक के लिए।
तो गाइज़ इस वक्त 3:15 हो रहे हैं और मैं गैंगटॉक पहुंच चुका हूं। इस वक्त मैं MG मार्ग पर बैठा हूं। तो अभी जस्ट थोड़ी देर पहले बस से मैं उतरा हूं और मैं सीधा यहीं पे आके बैठ गया, क्योंकि लगभग लगभग 30-32 घंटे के लंबे सफ़र के बाद काफ़ी ज़्यादा थकान हो गई, तो इसलिए मैं यहाँ पे आके बैठा हूँ कुछ देर के लिए। और एक चीज़ मेरे को आपको और बतानी थी, जब आप सिलीगुड़ी में जो SNT bus stand है वहाँ से बस पकड़ने के लिए जाएंगे तो आप एक चीज़ का ध्यान रखें, यदि आप संडे के दिन जा रहे हैं तो जहाँ तक मुझे लगता है संडे के दिन मॉर्निंग में 11 बजे तक ही टिकट काउंटर ओपन रहता है, उसके बाद टिकट काउंटर बंद हो जाता है, फिर उसके बाद कोई टिकट मिलती नहीं है अगर आप संडे के दिन पहुंच रहे हैं तो। सेम चीज़ मेरे साथ हुई आज के दिन। आज संडे था तो मैं SNT bus stand पे टिकट काउंटर पे पहुंचा तो टिकट काउंटर उन्होंने बंद कर दिया, बोल दिया कि अब कोई टिकट नहीं है। तो बस की कोई टिकट उस टाइम मिल नहीं रही थी, तो लकीली जो लास्ट उस टाइम जो बस चल रही थी उस बस के जो कंडक्टर हैं उन्होंने मुझे अपनी बस में बिठा लिया, क्योंकि एक दो सीट्स खाली थी तो मैं बस में बैठ के आ गया। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, यदि आप सिलीगुड़ी से गैंगटॉक तक बस से आना चाहते हैं तो संडे के दिन कोशिश करें पहले जल्दी से जल्दी आ जाएं। तो इस वक्त मैं गैंगटॉक में आ चुका हूँ। तो अब मैं आपको MG मार्ग दिखाता हूँ। ये देखिए कितना खूबसूरत है ये मार्ग, कितनी खूबसूरत ये जगह है। तो अभी सबसे पहले मुझे ये काम करना है कि मुझे अपने लिए एक हॉस्टल ढूंढना है। हॉस्टल में चेक इन कर लेता हूँ मैं और फिर उसके बाद आपसे आगे मिलता हूँ मैं।
सो गाइज़, मैंने अपने लिए होटल ढूंढ लिया है और ये वो होटल है जिसमें मैं रुका हुआ हूँ और ये वो रूम है। ये डॉर्मेट्री बेड है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये 4 डॉर्मेट्री बेड हैं। तो ये वाला और ये वाला ऑलरेडी पहले से बुक है, कोई गेस्ट है यहाँ पे, तो मैं इस वाले बेड पे मैं रुकने वाला हूँ आज। और मेरे इसी रूम से जो बाहर का नज़ारा दिखता है वो इतना प्यारा है कि कुछ कहने के नहीं। देख रहे हैं कितना प्यारा नज़ारा दिख रहा है। तो मैं सोच रहा हूँ अभी थोड़ी देर यहाँ पे रेस्ट करता हूँ और फिर उसके बाद देखता हूँ मैं वापस MG मार्ग पे जाऊँगा और थोड़ी देर वहाँ पे घूमेंगे फिरेंगे। तो मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में। और एक चीज़ बता दूँ मैं आपको, ये डॉर्मेट्री बेड यानी कि एक बेड मुझे 360 रुपये में मिला है। तो सिक्किम में होटल्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं, सिक्किम काफ़ी एक्सपेंसिव है। तो सिक्किम के हिसाब से मुझे ये डॉर्मेट्री बेड 360 रुपये में बेस्ट लगा। इससे सस्ता और बढ़िया मुझे नहीं लगता पूरे सिक्किम में कहीं मिलेगा मुझे। सो गाइज़, इस वक्त 7:45 बज रहे हैं और मैं MG road पे आ गया हूँ दोबारा से। अभी थोड़ी देर पहले मैंने लंच किया, सॉरी थोड़ी देर पहले डिनर किया मैंने और खाना वगैरह खा के फ्री हो गया हूँ। तो सोचा MG road पे टहल लेते हैं कुछ देर। तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ पे अच्छी खासी भीड़ है, काफ़ी सारे लोग घूमने आए हुए हैं और मार्केट रात में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, हर तरफ लाइटिंग वगैरह है और काफ़ी सुंदर मार्केट है। और मेरे को यहाँ पे सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ ये लगी कि जो बीच में दोनों साइड जो रास्ते हैं उसके बीच में जो मतलब फ्लावर्स वगैरह लगे हैं ना यहाँ पे, ये जो फ्लावर्स वगैरह लगे हुए हैं काफ़ी अच्छे लग रहे हैं यहाँ पे। इसके अलावा इस मार्केट में इस जगह पर शॉपिंग करने के लिए काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ पे आप चारों तरफ देखेंगे काफ़ी सारी शॉप्स नज़र आएंगी आपको जहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं। ठीक है, रेस्टोरेंट वगैरह भी हैं यहाँ पे काफ़ी सारे पास में, तो काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं यहाँ पे। मतलब किसी तरह की अगर जैसे आपके पास कुछ परचेज़ करना है आपको तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको, क्योंकि यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। क्लॉथिंग से लेके मोबाइल वगैरह की शॉप भी है, मतलब शूज़ वगैरह। तो शॉपिंग करने के लिए ये मार्केट बेस्ट है। तो बाकी आज की इस वीडियो को मैं यहीं एंड कर रहा हूँ। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली जो अगली Videos हैं वो आप देख पाएँ। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Till then good bye, take care and जय हिंद।